दोस्तों IPL में कुलकता नाय टायर को अपनी कप्तानी में दो वर चैंपियन बनाने वाले पुलव भारतिय बल्लेबाज गौतंग गंभिर ने IPL को लेकर बड़ी बाते कही हैं जिसे हर क्रिकेट फैंस को सुनना चाहिए हम आपको बता दे कि IPL 2.30 का मिनी ओक्षन 30 दितंबर को होने वाला है जिसमें कई बड़े देशी और बिदेशी ख्याणियों पर बोली लगाई जाईगी वहीं आपको बता दे कि जून से जुलाई के बीच में IPL 2.30 के मैचेस देखने को मिल सकते हैं ऐसे में गौतंग गंभिर जैसे बड़े खिलाडियों को IPL के बारे में कु कहा IPL भारतिये क्रिकेट और भारतिये युवा प्लेयरों के लिए अच्छी चीश है लेकिन IPL सुरू होने के बाद से ही IPL को एके काफी अल इचनाय होती रही है जब जब भारतिये टिम इंटरनेशनल क्रिकेट मच्छा प्रदसन नहीं करती है और कोई बला टुनामेंट ह करती है तब IPL को इसका दोसी बताया जाता है सभी फैंस का कहना है कि IPL में खेलते हुए खिलाडी अपने टीम के लिए 100% देते हैं लेकिन दब देश के लिए खेलने की बात आती है तो वह अपना 100% नहीं दे पाते हैं और वह अपने आपको IPL के लिए सुरचित रखते हैं जो कि ये खिलाडियों के लिए ऐसा कहना उचित नहीं है गौतम गंभीर ने आगे कहा कि अगर ICC टूनामेंट में प्लेयर अच्छा परदसन नहीं करते हैं तो आप खिलाडियों को उसका दोसी मान सकते हैं अगर IPL पे उंगली उठाना ये सही बात नहीं है हम आपको बता भी देशी कोच आते हैं और मोटी रकम कमा कर चले जाते हैं भारतिय कोच होना इसलिए भी जरूरी है कोच की भाबनाय हमें साथ देश और देश प्रेमियों के साथ जूड़ी होनी चाहिए इससे आपको टीम के लिए बहतर करने के प्रेरना मिलती है दोस्तों आप क्या कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक क्रिकेट सुची और भी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें